फ्रेंड्स, तो चलिए आज बनाते हैं baingan ka bharta. बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप इस तरीके से baingan ka bharta बनाते हैं तो काफ़ी स्वादिष्ट बनता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये 300 ग्राम बैगन लिया है। ये बैगन साइज़ में काफ़ी बड़ा लग रहा है क्योंकि यह काफ़ी हल्का बैगन है, बिल्कुल फ्रेश बैगन है। अब हम इसे कट करके देख लेंगे जिसमें कोई कीड़ा ना हो। और हल्का बैगन लेने से इसमें बीज भी कम होती है और जल्दी पक भी जाता है। अब इसमें हम हल्का सा sarson ka tel लगा देंगे पकाने से पहले, ताकि इसका छिलका पकने के बाद आसानी से निकल जाए। अब इसे हाई फ्लेम पर हम पका लेंगे। इसे पकने में छः से सात मिनट लगता है। अगर बैगन हल्का हो तो आसानी से जल्दी पक जाता है। बैगन पक गया है तो इसे हम निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसके छिलके को निकाल कर इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच sarson ka tel लेंगे। तेल हल्का जब गर्म हो जाए तो इसमें कटा हुआ लहसुन डालेंगे, Hari mirch डालेंगे और एक बड़ा कटा हुआ प्याज डालेंगे और इन सबको अच्छे से दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। इन्हें हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का ही भूनना है। प्याज, अदरक ये सब भून गया है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे एक कटा हुआ। टमाटर डालने के बाद इसे एक मिनट भूनेंगे। उसके बाद स्वाद के अनुसार अब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम एक चौथाई चम्मच Haldi डालेंगे, आधा चम्मच sabzi masala और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। यहाँ पर मैं तीखी वाली लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने Hari mirch डाला हुआ है। अगर आपको तीखा पसंद हो तो आप लाल मिर्च पाउडर वो भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें मैश किया हुआ बैगन डाल देंगे और इन सबको अच्छे से भूनेंगे। baingan bharta में जितना कम मसाला यूज़ करते हैं उतना ही स्वादिष्ट बनता है। अब इसे छः से सात मिनट तक हमें बैगन के साथ भूनना है। मसाला भी अच्छे से भून जाएगा, टमाटर भी भून पक जाएगा और baingan ka bharta काफ़ी टेस्टी बनेगा। baingan ka bharta भून गया है तो अब इसमें हम अदरक कटा हुआ डाल देंगे और धनिया पत्ता और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा baingan ka bharta बहुत ही आसानी से तैयार है। इसे आप रोटी, पराठा, लिट्टी वगैरह सबके साथ खा सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।